आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ ब्रेड का नया हेल्दी टेस्टी नाश्ता। इस नाश्ते को मैंने बहुत ही कम ऑयल में बनाया है। इसके साथ हम बनाएँगे इंस्टेंट चटनी। ब्रेड आप कोई भी ले सकते हैं। मैंने वाइट ब्रेड लिए, आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। जार के अंदर हम ब्रेड को रफली इस तरह से तोड़ के डाल देंगे। खाने में नाश्ता ये इतना टेस्टी लगता है ना कि आप इसे बार बार बनाना चाहेंगे। बस इस तरह से मैंने सभी ब्रेड रफली इस तरह से तोड़ के डाल दी है जार में। इसमें हम डाल देंगे आधा कप सूजी। आप चाहे तो सूजी की जगह रवा भी ले सकते हैं। बैटर को बाइंडिंग देने के लिए मैं डाल रही हूँ आधा कप दही। मैंने घर में जमाया हुआ ताज़ा दही लिया है, खट्टा दही नहीं लेना है। और अच्छे टेस्ट के लिए मैं डाल दूँगी अदरक और हरी मिर्च। आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो हरी मिर्च ज़्यादा डाल सकते हैं। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। इसको हम मिक्सर जार में पीस लेंगे। पेस्ट ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, ना ज़्यादा पतला होना चाहिए। बस इस तरह से होना चाहिए हमारा बैटर, ना ज़्यादा गाढ़ा, ना ज़्यादा पतला। इस बैटर को हम डाल देंगे बाउल के अंदर। इसे हेल्थी बनाने के लिए अब हम डालेंगे ढेर सारी सब्ज़ियाँ। सब्ज़ियाँ आप अपने पसंद की कोई भी ले सकते हैं। मैंने इसमें डाली है कटी हुई शिमला मिर्च, एक बड़ा चम्मच। कटी हुई गाजर डाल देंगे एक बड़ा चम्मच और टमाटर डाल देंगे एक बड़ा चम्मच। और आप प्याज खाते हैं तो एक बड़ा चम्मच प्याज काट के भी डाल सकते हैं। इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स एक बड़ा चम्मच और डाल देंगे इसमें हम एक चम्मच हम डाल देंगे जीरा और फिर हम डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक। मैंने लगभग आधा चम्मच लिया है। चिली फ्लेक्स की जगह आप लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं और फटाफट से हम इसको मिला देंगे। बैटर हमारा बनके तैयार हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे इनो। इनो का मैंने पूरा एक पैकेट ले लिया है और इसके ऊपर हम थोड़ा सा पानी डालकर इसे फॉर्मेट कर लेंगे। इनो की जगह आप बेकिंग सोडा भी ले सकते हैं। आधा चम्मच बेकिंग सोडा डाल दें और सभी को अच्छी तरह से हम कर लेंगे मिक्स। बैटर हमारा अच्छी तरह से फॉर्मेट हो चुका है। मैंने पैन गैस पर रख दिया है। इस तरह से बैटर डालकर हम तवे पर बैटर को फैला देंगे। साइज़ आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा रख सकते हैं। मैंने नॉर्मल साइज़ ही रखा है। बैटर डालते टाइम फ्लेम को मीडियम कर देना है और इस तरह से हम ढककर दो मिनट तक पकाएँगे। दो मिनट हो चुके हैं। हमारा पैन केक नीचे से पक चुका है। अब हम इसे धीरे से पलट देंगे। चाहे तो आप इसके ऊपर ऑयल या घी भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला है और इस तरह से पलट देंगे और इसे ढककर नीचे से भी हम कुक कर लेंगे।
दो मिनट हो चुके हैं, हमारा पैनकेक नीचे से भी अच्छी तरह से कुक हो चुका है। गैस कर देंगे हम बंद। इसके साथ में खाने के लिए हम बनाएँगे इंस्टेंट चटनी। चटनी के लिए मैंने लिया है कोकोनट। इसे सूखा नारियल भी बोलते हैं। इसके अंदर हम डाल देंगे हरी मिर्च और फिर हम डालेंगे इसमें अदरक का पेस्ट डाल देंगे आधा चम्मच। रोस्टेड चना डाल देंगे हम इसके अंदर वन फोर्थ कप। इससे हमारी चटनी को अच्छे खासे बाइंडिंग मिलेगी। इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया और फिर हम डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक। मैंने वन फोर्थ चम्मच लिया है और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नींबू का रस। चाहे तो आप दही भी ले सकते हैं और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे पीस लेंगे। इंस्टेंट चटनी बनकर हमारी तैयार हो चुकी है। इस चटनी को आप चार से पाँच दिन तक स्टोर करके खा सकते हैं। सुबह का परफेक्ट नाश्ता हेल्दी इजी पैनकेक तैयार है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी करें।